ये जो फर्स्ट क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, ये लेटेस्ट डबल ए एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। अगर आपका कोई फ्रेंड या कलीग इस लेटेस्ट इनटेक में अपीयर हुआ था navy के, तो आप उसको ये स्क्रीनशॉट भेज के वेरीफाई भी कर सकते हो। जिसमें हमें सेमीकंडक्टर्स की क्या क्या दिया हुआ है, सेमीकंडक्टर में इलेक्ट्रॉन और होल्स की कंसंट्रेशन का रेशियो दिया हुआ है सेवन इस टू फाइव और करंट का रेशियो दिया हुआ है सात अनुपात चार। तो उनके अनुगमन वेगों का यानी कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी का रेशियो हमसे पूछा गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हाईली एक्सपेक्टेड है कि आपके airforce के ग्रुप एक्स के इंटेक में ये क्वेश्चन आ सकता है। तो इसके लिए आपको अनुगमन वेग यानी कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला याद रखना है इन टर्म्स ऑफ क्या क्या, आई और एन। यानी कि आपको ये फॉर्मूला पता अगर है I is equal to A N E V D, जहाँ पे वी डी जो है वो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, ठीक है, सफिक्स में डी लगा है ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो अगर हम एग्जाम की अप्रोच आपको बताएँ तो अगर आपको ये फॉर्मूला याद था तो आप अपनी रफ सीट पे इस फॉर्मूले को लिखते और फिर आप इस डेटा को देखते, ठीक है। तो इस डेटा को देखने के बाद हमें पता चलता है कि एन जो है चार्ज कैरिंग डेंसिटी है, वही तो कंसंट्रेशन होगा, यानी कि हमें इससे फ़िलहाल मतलब नहीं है, इससे मतलब नहीं है। ये रेशियो हमें निकालना है तो ये इधर आ जाएगा, यानी कि ऊपर आई का रेशियो लिखेंगे, नीचे उनकी कंसंट्रेशन का रेशियो। आई का रेशियो कितना था, धाराओं का सात चार, तो सात चार बटे कंसंट्रेशन का रेशियो कितना था, सात पाँच बटे सात पाँच, सात से सात कट गया, पाँच ऊपर गया, तो पाँच अनुपात चार हमारा आंसर आ गया। ये तो मैंने आपको वो अप्रोच बताई जो आपको एग्जाम में लगानी थी अगर आपको फॉर्मूला याद था। इन केस आपको फॉर्मूला याद नहीं भी था तो थोड़ा बहुत आप गैस वर्क भी कर सकते हो, फिफ्टी परसेंट एलिमिनेशन भी कर सकते हो। इस तरह का क्वेश्चन है, या तो इसका अपॉन में ये होगा या इसका अपॉन में ये होगा, यानी कि सात से सात तो कटना ही है। अब चार पाँच आएगा या पाँच चार आएगा, तो इन दो ऑप्शन में पॉसिबिलिटी बचती है और ये दो आप एलिमिनेट कर सकते थे। अगर आप हिट एंड ट्रायल से भी जाना चाहते हो तो अगर आप पचास परसेंट एलिमिनेट कर पाते हो ऑप्शंस को तो हिट एंड ट्रायल से भी जा सकते हो। ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप तुक्के लगाओ, वहाँ पर माइनस मार्किंग भी होती है, ठीक है, लेकिन ये भी एक अप्रोच है, इस तरह से भी हम जा सकते हैं। अब मैंने आपको फॉर्मूला लिखा था कि जो I is equal to A N E V D. अब जिनको समझ में नहीं आया, पहली बात तो ये है कि अगर ये ए इधर आ जाएगा, अगर ये इधर आ जाएगा तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ये धारा घनत्व बन जाएगा। कई बार क्या होगा कि धारा घनत्व का अगर अनुपात भी दिया गया है और ड्रिफ्ट वेलोसिटी का रेशियो पूछा गया है, कंसंट्रेशन में रिलेशन है, तब आप कंफ्यूज मत हो जाना। सेकंड थिंग ये कि यहाँ पे मे बी आपको ड्रिफ्ट वेलोसिटी का रेशियो दे देता फाइव इस टू फोर, ठीक है, मेरी बात समझना। अगर अनुगमन वेगों का अनुपात दे दिया जाए और उनकी कंसंट्रेशन का रेशियो दे दिया जाए और आपसे पूछ लिया जाए करंट का रेशियो, तब आप सेम फॉर्मूले से करोगे। रेशनलाइज जो है वो कैलकुलेशन का पार्ट है, आप रेशनलाइज कर सकते हो, ठीक है। मुझे आपको बताना क्या था कि आप ड्रिफ्ट वेलोसिटी देखो क्या होता है, एक जो आपका इंस्ट्रक्टर जो आपको, अ, जो है गाइड कर रहा है वो देखो आपको पेपर देना है, आपको पास होना है, आपको airforce में सिलेक्ट होना है, ठीक है, तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। मैं आपको बस ये बता सकता हूँ कि आप औरों से अलग कैसे हो सकते हो। आप अभी गूगल करो, ड्रिफ्ट, अगर ये फिनोमेना जो है अनुगमन वेग, ये हर बार airforce के पेपर में कहीं इससे थ्योरेटिकल क्वेश्चन बन जाता है, बहुत सारे इसके किसके इस पे इफेक्ट पड़ते हैं, इससे को रिलेटेड चीज़ें जैसे श्रांतिकाल, मध्य माध्य मुक्त पथ, तो ये चीज़ें को रिलेटेड चीज़ें हैं। तो इनके फैक्ट आप क्या करो किया करो, मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे आप वीडियो देख रहे हो तो अगर आपको कुछ लग रहा है कि ये कॉन्सेप्ट अच्छा है, ये बार बार वीडियो में आ रहा है, तो आप कहीं पे लिख लो, एक बॉक्स बनाओ, उसमें लिख लो अनुगमन वेग। जब वीडियो ख़त्म हो जाए तो आपके पास कुछ ऐसे फैक्ट लिखे हुए मिलेंगे। तो आप चलते फिरते कभी आप ट्रैवल कर रहे हो, फ़ोन निकाला, गूगल खोला, उसमें टाइप कर दिया। अगर आप हिंदी मीडियम के हो तो अनुगमन वेग, अगर आप इंग्लिश मीडियम के हो तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो गूगल आपको विकीपीडिया पे हमेशा कोशिश करना, किसी वेबसाइट पे कम रिलाई रह के विकीपीडिया पे जाओ और देखो क्या होता है ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो आपका क्या है कि ब्रेन जो है वो आपका जो है फंक्शन जो है स्टार्ट कर देगा, उसी तरह से आपका थॉट प्रोसेस शुरू हो जाएगी, आप उसी तरह से सोचना। और अगर इस तरह से फिजिक्स के साथ आपने खेलना शुरू कर दिया तो airforce का एग्ज़ाम आपका कुछ नहीं है। Trust me guys, airforce में जो फैक्ट पूछे जाते हैं बिल्कुल बेसिक चीज़ों का, जो अगर बेसिक आपका क्लियर है ट्वेल्थ का, तो airforce की फिजिक्स बहुत अच्छे से क्वालिफाई कर सकते हो। हाँ, फॉर्मूले आपको याद करने पड़ेंगे, सारे फॉर्मूले आपको याद जरूर करने पड़ेंगे। और बहुत जल्द मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एक पीडीएफ देने वाला हूँ इसी वीक में। उस पीडीएफ को आप एक बार बिफोर एग्जाम देख के जाओगे तो मैं कोशिश करूँगा जितने भी पूरी फिजिक्स में इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं सबको बॉक्स बना के उनको मैं अच्छे से पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे दूँगा। दूसरे क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको एक फार्मूला बता रहा हूँ। टेम्परेचर सेंटीग्रेड बटे पाँच जो होता है वो होता है टेम्परेचर फ़ारेनहाइट में जो है, उसमें से अगर हम बत्तीस घटाएंगे थर्टी टू और नौ से डिवाइड करेंगे तो इससे हम कन्वर्ट कर सकते हैं सेंटीग्रेड वाले को फ़ारेनहाइट में और फ़ारेनहाइट वाले को सेंटीग्रेड में। लेकिन इस क्वेश्चन में ये फार्मूला नहीं लगाना है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आ चुका है, ठीक है। सारे क्वेश्चन मेमोरी बेस्ड हैं। क्वेश्चन क्या है कि एक सेंटीग्रेड और एक फ़ारेनहाइट दो थर्मामीटर हैं, उनको उबलते हुए पानी में डुबोया गया। जब पानी का ताप तब तक गिराया गया जब तक कि फ़ारेनहाइट वाला 140 रह गया, तो फिर सेंटीग्रेड वाला कितना रह जाएगा, उसमें कितनी गिरावट आएगी, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं इसको कैसे करना है। आपको एक फार्मूला लिख लेना है। अभी जो बताया था फार्मूला वो नहीं, जो डिफरेंस होगा सेंटीग्रेड में, जो सेंटीग्रेड में टेम्परेचर डिफरेंस होगा उसके बटे हंड्रेड इज इक्वल टू जो डिफरेंस होगा टेम्परेचर का फ़ारेनहाइट में उसके बटे में 180। इसको आप ट्रिक से मत याद करना, एक बार मैंने पास्ट में ट्रिक से भी याद करवा दिया था, बच्चे भूल जाते हैं यार, एग्जाम में इसका उसमें कर देते हैं, अठारह बटे दस की जगह पे दस बटे अठारह कर देते हैं, गलत हो जाता है। इतना सेगमेंट आप याद रखना, ठीक है, ये टेम्परेचर डिफरेंस के लिए। क्योंकि अगर बात करें उबलते हुए जल की, तो उबलते हुए जल का 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और फ़ारेनहाइट में होता है 212 फ़ारेनहाइट, ठीक है। अब ये 212 से 140 रह गया, तो इसका डिफरेंस तो दे दिया है बहत्तर है, कितना है बहत्तर, क्योंकि 212 से और 140 का डिफरेंस आप निकालोगे तो 72 आएगा। और पूछा है सेंटीग्रेड का डिफरेंस क्या होगा, 100 से अब डिफरेंस होके मतलब 100 से कितना गिर जाएगा तो हम डिफरेंस बता पाएंगे, यानी कि ये हमें डेल्टा जो टी है वो फाइंड करना है, ठीक है।
अब मैंने आपको पूरा क्वेश्चन बता दिया, फॉर्मूले में अब हम रखते हैं तो हमने एक बार फिर से लिख देता हूँ टी सी बटे हंड्रेड। मैं इसलिए दोबारा लिख रहा हूँ क्योंकि आपके दिमाग में ये अभी वीडियो के साथ साथ ही फीड हो जाए, क्योंकि बाद में मुझे पता है कौन कितना रिवीजन करता है। अब हमें ये फाइंड करना है तो सी टी सी हमें फाइंड करना है, सौ उधर चला जाएगा तो सौ बटे एक सौ अस्सी, सौ बटे एक सौ अस्सी इंटू फ़ारेनहाइट का डिफरेंस। फ़ारेनहाइट में कितने का डिफरेंस आया, 140 रह गया। उबलता हुआ जल है तो 212 था, तो 212 में से 140 घटाओगे तो आप घटा के देख लेना 72 आएगा। अब देखो ये जीरो से ये जीरो कट गया, 18 से ये चार बार कट गया, ठीक है, 10 का चार में गुणा होगा तो डेल्टा टी जो है वो कितना आ गया, 40। तो पूछा गया तापमान में गिरावट कितनी आ जाएगी, 40 डिग्री सेंटीग्रेड। जो Numerical सेगमेंट होता है वो आपका गेम चेंजर रोल प्ले करता है, क्योंकि थ्योरेटिकल क्वेश्चन में एवरेज बच्चे क्वेश्चन सही कर लेते हैं, जहाँ पे दिक्कत आती है वो सेगमेंट होता है Numerical. तो मेरी कोशिश है इस वीडियो के थ्रू आपको एक तो ग्लिम्स दिखा पाऊँ कि क्वेश्चन का लेवल, जो Numerical कुछ क्वेश्चंस आते हैं तीन से चार, वो किस लेवल के आते हैं। और ये जो क्वेश्चन आज मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं, ये सभी क्वेश्चंस airforce में और navy में कई बार मल्टीपल टाइम्स रिवाइज रिपीट हो चुके हैं। तो इन क्वेश्चंस पे आप कमांड अच्छे से कर लेना का, जिसमें स्प्रिंग को पहले इतना खींचा गया तो पोटेंशियल ये थी, अब इतना खींचा गया तो पोटेंशियल क्या होगी। इसमें क्या होता है, कन्फ्यूजन बहुत होती है। आपको बताऊंगा, कई बार कहा जाता है कि इतना और खींचा जाता है, ठीक है, तब वहाँ पे गलती हो जाती है और कैलकुलेशन में गलती हो जाती है। बाकी फार्मूला तो ये ज़्यादातर बच्चों को याद होगा कि यू जो होगा पोटेंशियल वो होगा हाफ स्प्रिंग का बल नियतांक और जितना खींचा गया उसका स्क्वायर। यानी कि हम फाइनली जो ये चीज़ है तो ये जो पोर्शन है वो तो कांस्टेंट है। अब बात करें अगर हम इसको रेशनलाइज करके लिखना चाहें तो इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, you to बटे U one is equal to U two मतलब दूसरी बार कितना खींचा गया जीरो पॉइंट वन और you one मतलब पहली बार कितना एक्स वन कितना खींचा गया जीरो पॉइंट जीरो टू, इनका स्क्वायर। उस फॉर्मूले से डायरेक्ट हम ये लिख सकते थे। अगर हम देखें एक डेसिमल नीचे दो अंक के बाद डेसिमल है, यानी कि एक जीरो ऊपर आएगा और नीचे का डेसिमल खत्म हो गया, ऊपर का डेसिमल खत्म हो गया। टू से ये टेन जो है फाइव टाइम्स कट हो गया और फाइव का स्क्वायर हुआ ट्वेंटी फाइव और you one का इधर जाके गुणा हो जाएगा तो ट्वेंटी फाइव you हो गया। ये क्वेश्चन गाइज बहुत बार पूछा गया है airforce और navy दोनों ही एग्जाम्स में। द्विपरमाणुक आदर्श गैस को कार्नो इंजन के कार्यकारी पदार्थ के रूप में प्रयोग किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रुद्धोष्म प्रसार वाले भाग में गैस का आयतन इतने से थर्टी टू we हो गया तो इंजन की दक्षता क्या है। देखो आपको देखने में बहुत कठिन लग रहा होगा, जितना टफ लग रहा है उतना टफ ये क्वेश्चन है नहीं, लेकिन इम्पोर्टेंट बहुत है। अब देखो हमें क्या करना है, मान लो हमें क्वेश्चन पूरा हमने नहीं पढ़ा, इतना क्वेश्चन अभी हमने पढ़ा, कुछ ऐसा इतना तो समझ में आ गया कि वॉल्यूम बढ़ा यार इतने गुना हो गया और दक्षता पूछी गई है। बात करें अगर दक्षता के फॉर्मूले की तो फार्मूला तो हमने पढ़ा था वन माइनस टी टू बटे टी वन, लेकिन अब हम ये रेशियो कहाँ से लाएँ, तो इसी रेशियो को लाने के लिए ये रेशियो दिया गया है। एक और बत्तीस जो रेशियो है वॉल्यूम का है, वॉल्यूम से टेम्परेचर का निकल सकता है बिल्कुल। आपने पढ़ा होगा रुद्धोष्म प्रसार के लिए टी वी की पावर गामा माइनस वन बराबर कांस्टेंट है, तो टी के रेशियो और वी के रेशियो में कोई रिलेशन है? बिल्कुल है। यानी कि अब मेरे सामने बिल्कुल सब कुछ क्लियर है। अब बचा है तो सिर्फ कैलकुलेशन, क्योंकि यहाँ पे गामा माइनस वन है, यानी कि गामा का भी थोड़ा स्टोरी समझ लेते हैं। द्विपरमाणु के लिए होता है गामा सात बटे पाँच, जिनको नहीं पता है वो इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, जहाँ पे एफ होता है फ्री डिग्री और मोनोटोमिक के लिए होता है थ्री और डाइटोमिक के लिए होता है पाँच। तो जब फ्री डिग्री पाँच रखेंगे तो सात बटे पाँच आ जाएगा किसका, द्विपरमाणु के लिए। यानी कि अगर हम देखें तो टी वी की पावर गामा माइनस वन बराबर नियतांक, यानी कि अगर हम टी टू बटे टी वन लिखना चाहें, यहाँ पे अगर हम टी टू बटे टी वन लिखना चाहें जो कि रिक्वायर्ड है, तो वो क्या हो जाएगा, वी वन बटे we to की power gamma minus one. Gamma का मान द्विपरमाणु के लिए सात बटे पाँच होता है, तो सात बटे पाँच माइनस वन, यानी कि सात बटे पाँच माइनस वन को हम दो बटे पाँच लिख सकते हैं, ठीक है। We one we to कितना है, वी वन है वी और we to है थर्टी टू, यानी कि एक बटे बत्तीस, एक बटे बत्तीस की पावर दो बटे पाँच, दो बटे पाँच। तो दो बटे पाँच को पहले एक बटे पाँच और दो लिख लें, तो एक बटे पाँच तो हमें पता है फिफ्थ रूट, बत्तीस जो होता है दो की पावर पाँच होता है, तो उसका फिफ्थ रूट एक बटे दो आ जाएगा, और एक बटे दो का स्क्वायर करेंगे तो एक बटे चार आ जाएगा, यानी कि ये हमें एक बटे चार मिल गया क्या, टी टू बटे टी वन। अब टी टू बटे टी वन अगर एक बटे चार मिल गया तो एफिशिएंसी होता क्या है, वन माइनस टी टू बटे टी वन और वन माइनस वन माइनस एक बटे चार, एक में से एक बटे चार जाएगा तो तीन बटे चार, तीन बटे चार का मतलब zero point seven five. Question थोड़ा मॉडरेट था, लेकिन अगर ऐसे ही क्वेश्चन पे कमांड है तो यही वो क्वेश्चन है जो आपका सिलेक्शन इंश्योर कर सकते हैं।